तो आप सभी दोस्तों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, जय उत्तराखंड, जय देवभूमि। एक बार फिर से स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं Community Health Officer भर्ती के बारे में। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप जो Community Health Officer CHO जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, इसका फॉर्म कैसे आप भरेंगे, उसका हम ऑनलाइन प्रोसेस यहाँ पे देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम HNB medical university की वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको CHO का जो है अप्लाई लिंक यहाँ पे आप दिख जाएगा। अब यहाँ पे हम यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो न्यू कैंडिडेट हैं तो क्लिक here to register पे क्लिक करेंगे। जो जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किया है वे लॉगिन करके मोबाइल नंबर और ईमेल डाल के यहाँ पे ओटीपी को सेंड करेंगे। तो वो और हाँ, एक चीज़ और यहाँ पे जो शेड्यूल भी हम देख लेते हैं, क्योंकि ये आ, सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो डेट है फॉर्म भरने की वो कब से कब तक की है। तो देखिए बीस फरवरी जो है फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, ठीक है। तो क्लिक here to register पे हम क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और अपनी ईमेल आईडी आपको डालनी होगी और इसको आप सेंड ओटीपी पे आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हम अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल देते हैं। ओटीपी डालने के बाद देखिए यहाँ पे इस तरीके से सामने आ जाएगा कि मैंने विज्ञापन के सभी ब्रोशर और निर्देशों को ध्यान से पढ़ लिया है। उसके बाद रजिस्टर पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो चुका है। अब हम लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के लिए आपको अपना मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दोनों में से एक डालना है। ओटीपी सेंड करेंगे, ओटीपी आएगा तो देख लेते हैं इसको भी। तो ओटीपी डालने के बाद मैंने सक्सेसफुली लॉगिन यहाँ पे कर दिया है। अब बेसिक डिटेल्स यहाँ पे है जो पूछा हुआ उसको हम यहाँ पे फिल कर देंगे, ठीक है। तो बेसिक डिटेल्स मैं यहाँ पे भर देता हूँ। अब यहाँ पे पूछ रहा है डोमिसाइल ऑफ उत्तराखंड, ठीक है। तो अगर मैं इसको नो करता हूँ तो सीधे सीधे मैं यहाँ पे ऐड हो गया हूँ जनरल कैटेगरी में, ठीक है। अब यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो मैंने जैसे कि यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखिए आपके पास में बीएससी नर्सिंग आ रहा है integrated curriculums, post basic BSc nursing आ रहा है इंटीग्रेटेड क्यूरिकुलम और certificate course in community health state university. तो मुझे ये सेलेक्ट करना होगा। ईयर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, तो ईयर मैंने डाल दिया यहाँ पे 2020। यूनिवर्सिटी नाम मैंने यहाँ पे HNBUMU डाल दिया और स्टेट मैंने सेलेक्ट कर दिया उत्तराखंड और इसको सेव एंड नेक्स्ट मैं कर देता हूँ, ठीक है।
ये आ, उसके बाद अगला जो है कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन है, एड्रेस यहाँ पे पूछ रहा है और टेस्ट सेंटर जो है लोकेशन, तो टेस्ट सेंटर मैंने देहरादून यहाँ पे डाल दिया है और एड्रेस मैं यहाँ पे भर देता हूँ। उसके बाद अगला जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड्स के लिए पूछ रहा है, तो इसमें फ़ोटोग्राफ्स वगैरह जो है आपको अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, ठीक है। तो फ़ोटोग्राफ जो फ़ोटो का साइज़ है दस के बी से सौ के बी के बीच में रहेगा और सिग्नेचर का साइज़ भी दस के बी से सौ के बी के बीच में रहेगा। तो इन दोनों चीज़ों को भी मैं अपलोड यहाँ पे कर लेता हूँ। फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद आपको ये डिक्लेयर कर देना है और उसके बाद इसको एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट कर देना है। तो मैं एप्लीकेशन फॉर्म को यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दिया है। अब फीस यहाँ पे सबमिट करनी पड़ेगी, आठ सौ रुपये फ़ीस यहाँ पे, क्योंकि मैंने जनरल कैटेगरी सेलेक्ट करी है। आठ सौ रुपये यहाँ पे फ़ीस है, मुझे आठ सौ रुपये फ़ीस यहाँ पे सबमिट कर देनी है। तो प्रोसेस टू मैं पेमेंट पे क्लिक करता हूँ, तो ये मुझे सीधे पेमेंट वाले पेज पे लेके गया है और यहाँ पे आप जो है जो है ये डिफरेंट डिफरेंट मोड से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो क्योंकि केवल मैं एक डेमो आपको बता रहा हूँ किस तरीके से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो यहाँ पे मेरा फॉर्म कोई भी प्रोविजनल नहीं है, तो यहाँ पे मैं इसको कैंसिल करके वापस बैक आ जाता हूँ।